हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए एकदम सिंपल से तरीके की आलू गोभी की सब्ज़ी लेके आई हूँ, जो एकदम बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में और झटपट बन के रेडी हो जाता है। और एक ख़ास बात है कि आज हम इसमें ना बिना लहसुन, बिना प्याज के बनाएँगे, उसके बावजूद ये काफ़ी ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है खाने में। तो चलिए फिर बनाते हैं। तो आलू गोभी की सब्ज़ी बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना होगा एक गोभी। मेरे पास छोटे साइज़ की गोभी थी, इसीलिए मैं थोड़ा सा ही ली हूँ। यदि आपके पास बड़े साइज़ की गोभी है तो इस तरह से धो के काट लें। उसके बाद क्या करना है, एक कढ़ाई लेना है। कढ़ाई में सरसों का तेल डालना है। यदि आप सरसों का तेल खाते हैं तो ज़रूर से सरसों का तेल ही डालें, उसमें ज़्यादा टेस्टी बनता है सब्ज़ी और हेल्दी भी होता है साथ में। तो आप क्या करेंगे, इसमें आधा चम्मच डाल देंगे जीरा और जीरा को क्रैकल होने के लिए कुछ देर के लिए छोड़ देंगे। तेल गरम था तो जीरा बहुत जल्दी क्रैकल हो जाता है, तो जीरा क्रैकल हो गया तो अब कटा हुआ गोभी डाल देंगे। तो अब इस गोभी में डाल देंगे नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, साथ में ही डाल देंगे हल्दी पाउडर। नमक डालने से क्या होता है, गोभी जल्दी गलता है और यदि सीज़न का गोभी है तो काफ़ी जल्दी गल जाएगा और यदि सीज़न का नहीं है तो थोड़ा सा देर में गलता है। तो डाल के अच्छी तरह से सबसे पहले मिक्स कर देंगे। तो ये मिक्स हो गया है। अब इसे कवर कर देंगे, ढक देंगे। ढक के पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। पाँच मिनट में अच्छी तरह से गोभी गल जाएगा। तो पाँच मिनट हो गया है, कवर हटा लेते हैं। तो देखिए, देखने में ही दिख रहा है कि गोभी गल चुका है। तो अब गोभी को क्या करेंगे, अच्छी तरह से गोल्डन होने तक भूनेंगे कि हल्का हल्का इसमें ब्राउन स्पॉट्स आ जाएं, वो ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में। तो देखिए गोभी भुन चुका है। भुनने के बाद हल्का हल्का ब्राउन कलर का हो गया है और अच्छी तरह से सिक गया है और इसमें तेल भी है भी बचा हुआ, बहुत ज़्यादा तेल नहीं सोख करता है। तो इसमें चार पीस उबला हुआ आलू डाल देंगे, क्योंकि आज मैं यहाँ पे आलू गोभी की सूखी सब्ज़ी बना रही हूँ। तो इसमें उबला हुआ आलू है तो बहुत अच्छी बात है, और नहीं है तो कच्चा आलू भी आप डाल सकते हैं पहले, लेकिन कच्चा आलू को अलग से भून लें। तो अब इसमें नमक डालेंगे, क्योंकि गोभी में हमने पहले ही नमक डाल दिया है तो सिर्फ आलू इतना डालना है। और थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे, डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा डालना है। और एक चम्मच घिसा हुआ अदरक डालेंगे। अदरक का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है गोभी की सब्ज़ी में। डाल के अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो अब आलू भी भुन गया है तो अब इसमें क्या करेंगे, दो पीस टमाटर डालेंगे। टमाटर को पीस के डालना है। मिक्सी के जार में टमाटर को डाल दें और पीस दें। पीसने से क्या होता है कि टेक्सचर बहुत ही बढ़िया आता है सब्जी का। और आधा चम्मच सब्जी मसाला डालेंगे। सब्जी मसाला में जीरा धनिया पाउडर है और काली मिर्च का। साथ में ही एक चम्मच कसूरी मेथी डाल देंगे। कसूरी मेथी का भी फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है, यदि है तो ज़रूर से डालें। डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे।
और टमाटर का जो खट्टापन है ना, पूरे अच्छे से गोभी के अंदर चला जाता है, पूरा मसाला भी गोभी के अंदर चला जाता है तो और ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में। पाँच से छः मिनट तक इसे इसी तरह से चलाते रहें, चलाएँगे ना तो अच्छे से मसाला चारों साइड एकदम लिपट जाएगा आलू और गोभी में। तो लास्ट में थोड़ा सा धनिया पत्ती डाल देंगे। धनिया पत्ती के बगैर तो सब्ज़ी अधूरी है, और यदि है तो ज़रूर से ही डालें धनिया पत्ती। और साथ में ही डाल देंगे आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। ये तीखी वाली है इसलिए मैं थोड़ा सा ही डाल रही हूँ, आप चाहें तो हरी मिर्ची को भी काट के डाल सकते हैं। एकदम सिंपल सी सब्ज़ी है, लेकिन ये आप इसके साथ पराठा खा लो, पूरी खा लो, चावल खा लो, बहुत ही अच्छा लगता है खाने में और फटाफट बन के रेडी भी हो जाता है। और आप ये भी देख सकते हैं कि मैं बहुत ज़्यादा तेल डाल के नहीं बनाई हूँ, थोड़ा सा तेल में बिना लहसुन प्याज का चटपटा सा आलू गोभी का सब्ज़ी बन के रेडी हो गया है। तो अब इसे निकाल लेते हैं प्लेट में। आप इसके साथ ज़रूर से बनाएं पूरी या पराठा, देखिएगा कितना ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो फ्रेंड्स, अगर आज की ये गोभी की सब्ज़ी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।